36 गड के धमतरी जीले के गंगरेल में आयोजीत दो दिवस्य जल जगार महुत्सव का रविवार को समापन हो गया आपको बता दें कि आखरी दिन राजे के उप मुखे मंतरी अरुन साव और विधान सबाद यक्ष डॉक्टर रमन सिंग अंतर राष्ट के जल समेलन में शामिल हुए इसके अलावा प्रशासनिक अमले समेत बीजेपी के कई वरिष्ट नेता मौझूद रहें कारेकरम में डॉक्टर रमन सिंग ने कहा कि वे 15 साल तक राजे के मुख मतरी रहें और इस दोरान कई बार धमतरी आए लेकिन कभी अंगार मोती माता के दर्शन नहीं किये आज पहली बार मांगार मोती के दर्शन किये हैं ये मेरा सौभाग है आगे उन्होंने महुत्सव की खुब तारिफ की इज़ोरान डॉन कारेकरम का भी आयोजन किया गया डॉन के जरिये आस्मान में भगवान शिव के दर्शन भी किये गये साथ ही डॉन के जरिये जल जगार समीत कई आकरितिया दिखाई गई दूजी सी आज़न गंतरी में गंतरी के इस एतियासिक सर्परूत्री के बांद के और पहले दिन इसकी सुर्वाज माननी मुश्यमंतरीजी ने किया और आज इसका समापन हो रहा है अलग-अलग प्रकार से जल के उपर जांदरीति लाने के लिए के जल की सरक्षण के लिए सबर्धन के लिए हम क्या जब उपाय कर सकते हैं उसको बहुत सरल तरीके से लोगं तक लेजाने का काम किया और इससे बहतर स्थल नहीं हो सकता था अलग अलग जोन सो की माध्यम से यहां चात्रों के चात्र संसत के माध्यम से विश्चत के पूरे देश और दुनिया से आयते उनके द्वारा अपने अपने अनुभों को बताते हुए कि कैसे पानी की रख्षाम को करते हैं